बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं Dr Riaz Ahmed आपको अपने यूट्यूब चैनल में welcome करता हूं। आज हम बात करेंगे होम्यो की एक बेहतरीन मेडिसिन Arnica Montana पर। इसको किन साइन एंड सिम्टम्स में इस्तेमाल करना चाहिए और कितनी पोटेंसी में इस्तेमाल करना चाहिए और कितनी डोज लेनी चाहिए। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलिएगा। Arnica Montana plant kingdom की मेडिसिन है, यानी ये एक पौधे से बनी हुई मेडिसिन है। ये आपके जिस्म के बहुत अहम हिस्सों पर जाकर असर करती है। ये आपके दिलो दिमाग और दौरान खून पर असर करती है। ये मेडिसिन उन लोगों के लिए है जिनको अपनी चोटों का एहसास ज़्यादा लंबे अरसे तक रहता है। चोटें चाहे कितनी ही पुरानी क्यों ना हों, चोटें लगने पर चोट वाली जगह पर अगर नीली पड़ जाए और आर्निका, आप Arnica Montana का इस्तेमाल कर सकते हैं। यह आपके जिस्म में ब्लड की सर्कुलेशन को सही करती है। अभी चलते हैं उन साइन एंड सिम्टम्स की तरफ जिनमें आप Arnica Montana का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके दिमाग में पानी पड़ गया हो, ख़ास तौर पे जब बच्चों के दिमाग में पानी पड़ जाए और हाथ पैर ठंडे पड़ जाएं तो आप Arnica Montana का इस्तेमाल करें। अगर आपके दिमाग में सोजन है तो आप आर्निका का इस्तेमाल करें। अगर चोट लगने के बाद आपके दिमाग में सोजन आ गई है तो आप आर्निका का इस्तेमाल करें। अगर आपको काफ़ी लंबे अरसे से चक्कर आते हैं, आप थोड़ा सा चलते हैं तो आपको चक्कर आ जाते हैं, तो आप आर्निका का इस्तेमाल करें। अगर आप डेलीरियम की कंडीशन में हैं, यानी आप नीम मदहोशी की हालत में हैं और इस हालत में जब आपसे कोई सवाल पूछा जाए तो आप इसका सही जवाब दें और फिर बेहोश हो जाएं तो आप आर्निका का इस्तेमाल करें। अगर आपको आंख पर कोई चोट लगी है और इस चोट की वजह से आपको Dual Vision का मसला है, यानी आपको चीज़ें दो दो नज़र आती हैं, तो आप आर्निका का इस्तेमाल करें। आंखों के मसल्स के फालिज के केस में और आंखों के हेमरेज के केस में भी Arnica Montana का इस्तेमाल बहुत मुफीद है। ये बहुत अच्छे रिजल्ट्स देती है। अगर आप बारीक काम करते हैं, यानी सिलाई कढ़ाई वगैरह का काम करते हैं और काम के बाद आपको आंखों में दर्द होता है और आप आंखें बंद करते हैं तो आपको चक्कर आते हैं, तो आप आर्निका का इस्तेमाल करें। अगर आपको बहुत बदबूदार खट्टे डकार आते हैं, आपको बदहज़मी का मसला है, डकारों की बू ऐसी है जैसे सड़े हुए अंडे हों, तो आप आर्निका का इस्तेमाल करें। अगर आपको दिल के मसाइल की वजह से खांसी रहती है या खांसी आपको एक ख़ास टाइम पर आए जब आप सोने जा रहे हों या थोड़ा सा चलने पर आपको खांसी आए, तो आप आर्निका का इस्तेमाल करें। बच्चों और बड़ों के नमूने के केस में ये बहुत अच्छा काम करती है। सीने के मसल्स में शदीद दर्द हो, खांसी के वक्त ऐसा दर्द जैसे आपको मारा गया हो, अगर बच्चा खांसे और खांसने से पहले रोए रोए और वो चेस्ट पेन की शिकायत करे और उसका सांस फूले तो आप आर्निका का इस्तेमाल करें। अगर खांसी के साथ गाढ़े पीले रंग का बलगम आए और बाज़ औक़ात बलगम के साथ खून भी आए तो आप आर्निका का इस्तेमाल करें। अगर आपके दिल में सोजन है और उस वजह से आपको सांस लेने में मसला हो रहा है तो आप आर्निका का इस्तेमाल करें। अगर आपका दिल फैटी हो गया है तो आप आर्निका का इस्तेमाल करें। इंजाइना के वक्त दिल में जो दर्द होता है, यानी हार्ट अटैक से पहले, तो आप Arnica का इस्तेमाल करें। अगर आपको डायरिया है, पखाना बहुत बदबूदार और ब्राउन कलर का आ रहा है और साथ में ब्लड भी आ रहा है, पेट फूला फूला सा है और साथ में मरोड़ भी आ रहे हैं, तो आप Arnica का इस्तेमाल करें। ये कब्ज़ की हालत में भी बहुत अच्छा काम करती है। अगर आपको पखाना की हाजत हो लेकिन पखाना ना आए, ऐसा लगे कि रेक्टम यानी मकअद सुन हो गया है, और अगर पखाना आए भी तो वो रिबन यानी फीते की तरह चिपटा हुआ हो, तो उस केस में आप Arnica का इस्तेमाल करें। पखाना रिबन यानी फीते की तरह चिपटा हुआ तब भी आता है जब आपको प्रोस्टेट के मसाइल हों, जब आपकी वजाइना अपनी जगह से सिरक गई हो, तो ऐसी हालत में आप Arnica का इस्तेमाल करें। अगर डिलीवरी के बाद फीमेल्स में वजाइना में सोजन आ गई है, उसमें दर्द है, तो आप Arnica का इस्तेमाल करें। अगर ब्रेस्ट में सोजन है और निपल्स में दर्द है तो आप Arnica का इस्तेमाल करें। हाथ और पैरों में Gout के केस में ये बहुत अच्छा काम करती है। इस केस में दर्द बहुत ज़्यादा होता है, स्किन में रेडनेस आ जाती है, मरीज़ को छून और मरीज़ छूने भी नहीं देता, तो ऐसे केस में आप Arnica का इस्तेमाल करें। बुखार में भी ये बहुत अच्छा काम करती है, ख़ास तौर पर टाइफाइड में। अगर आपको बुखार है, आपका चेहरा और सर तो गर्म है लेकिन आपका सारा जिस्म ठंडा है, तो आप Arnica का इस्तेमाल करें। अगर आपको छोटे छोटे दाने एक दूसरे के बाद निकलें तो आप Arnica का इस्तेमाल करें। ज़्यादा पिंपल्स निकलने के केस में भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको असाबी कमज़ोरी है, आप दर्द बर्दाश्त नहीं कर सकते और छूने पर मज़ीद दर्द बढ़े, जिस जगह पर भी आपको टच करें तो आप आपको इसको हाथ ना लगाने दें, तो आप Arnica का इस्तेमाल करें। अगर आप जिस जगह भी लेटें आपको सख्त महसूस हो और आप नरम जगह की तलाश में इधर उधर करवटें बदलें और जिस साइड पे भी आप लेटें आपको दर्द का एहसास हो, तो आप Arnica का इस्तेमाल करें। एक बात याद रखें कि ऐसी चोट जिसमें आपको कट लगा हो और खून रिस रहा हो, तो ऐसी हालत में आप Arnica का इस्तेमाल मत करें। ये उन जगह पर काम करती है जहां पर चोट लगी हो और जगह नीली पड़ गई हो। अभी चलते हैं Arnica के इस्तेमाल की तरफ। जब भी आप मेडिसिन स्टार्ट करें तो हमेशा लोअर पोटेंसी से स्टार्ट लें। Arnica 30 के आपने पाँच पाँच कतरे दिन में तीन दफ़ा दो घूंट पानी में इस्तेमाल करनी है और उतना अरसा इस्तेमाल करना है जब तक आपको आराम ना आ जाए। अगर आपने Arnica 200 पोटेंसी में इस्तेमाल करनी है तो इसके दो दो कतरे दिन में दो दफ़ा इस्तेमाल करें। आप इसका मदर टिंचर यानी Arnica Q मुतासरा जगह पर एक्सटर्नली भी लगा सकते हैं, लेकिन इस बात का ख्याल रहे कि इसको कटे हुए ज़ख्म जहाँ से ब्लड आता हो वहाँ पर इस्तेमाल नहीं करना। Arnica हायर पोटेंसी में आप तब इस्तेमाल कर सकते हैं जब कंप्लीट मेंटल सिम्टम्स आपको मैच कर रहे हों। और व्यूअर्स, आपने नमाज पंजगाना का भी एहतमाम करना है। मेडिसिन लेने से पहले तीन दफ़ा दुरूद शरीफ और दरमियान में तीन दफ़ा सूरह कौसर और आखिर में फिर तीन दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़कर मेडिसिन लेनी है। व्यूअर्स, अब इजाज़त चाहूँगा, फिर मिलेंगे।